आज सुबह लगबग साड़े आड़ वजे मालदे गाट में लोग परंपरा के अंसार मुन्दन संसकार के लोग आये थे और यहां यहीं परंपरा है कि ओहार लोग करते हैं जिसमें एक तट से दूसरी तट की तरफ जाते हैं उसी कारक्यम के अंतरगत लोग नाओं में सवार होके एक तट से दूसरी तरफ की जा रहे थे यह सुचना प्राप्त हो रही है कि इंजन में कुछ गवड़ी आई और आज क्योंकि हवा बहुत तेज चल रही है तो उसी की वज़े से नाओ डिस्वैलेंस हो गई और पलड़ गई है तो मौके पर जो गोता फुर चादी से सभी ने तुरंद रेस्क्यू आपरेशन प्राड़म भी किया और अब तक कि सुचना अकन सार सभी लोगों को निकाल लिया गया है जिसमें तीन लोगों की मिरस्क्यू की सुचना है अभी महिलाएं है और चार महिलाएं जिला स्पता साल में एडमित है बाकी लोग चले गये हैं लेकिन अभी भी हमारा रेस्क्यू आपरेशन जारी है चुकि अभी नाव निकालना है और उसके निस्चे भी कोई दवा नहों यह हमिस्ट कर रहा है इसलिए अभी रस्क्यू आपरेशन जारी अभी तक कि सुचना करण सार लग अभी दो मौके पर लोग सुरू से हैं और हम लोग भी काफी देर से हैं अभी दो अब नहीं लग रहा कोई है लेकिन अभी एक दो लोग हमको मिले हैं कि अभी उनके परिजन नहीं मिल रहे हैं तो इसलिए हमारा रेस्क्यू आपरेशन जारी है नाव हम जब तक बाहर नही कि अंदर ना हो तभी हम रेस्क्यू आपरेशन बंद करेंगे जानकारी का उनसार खेजरी थाना छेत्रे के आसपास के गाउं के लोग थे और एक नाओं में चार-पांच परिवार के लोग थे तब एक लोग सभी एक साथ होवार कारकम करने जा रहे हैं झाल